चलिए फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है इसमें हम देखेंगे कि ECM की इमेज को कैसे निकालते हैं। पहले हम सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेते हैं। देखिए ये हमारी सॉफ्टवेयर 8.7 है और यहाँ पे नो ECM कनेक्टेड। अब हम देखेंगे कि इसमें हमने यहाँ पे डाटा लिंक एडेप्टर भी नहीं लगाया हुआ है, नहीं तो यहाँ पे ऑप्शन दिखाता। चलिए नॉर्मली जब हम चेक करते हैं व्हीकल को तो यहाँ से हम ECM को कनेक्ट करते हैं। देखिए इस जगह से हम नीचे की तरफ से ECM को यहाँ से कनेक्ट करते हैं, देखिए इस जगह से। बट यहाँ से मैं कनेक्ट नहीं करूँगा क्योंकि हमें ECM image निकालनी है और इस वीडियो में ये भी देखेंगे कि Injector की कोडिंग, बार कोडिंग कैसे करते हैं वो मैं इसमें बताऊंगा। चलिए यहाँ पे वर्क ऑर्डर, ECM image और ECM टेम्पलेट्स, यहाँ पे जो ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। चलिए जब हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए साइट की लोकेशन पूछेगी, हमें साइट की लोकेशन पे सिंपली ओके कर देनी है। यहाँ से ओके कर दिए। ये देखिए फ्रेंड्स, इस जगह पे जितने भी ग्रीन कलर में आप ECM टेम्पलेट्स देख रहे हैं, ये टेम्पलेट्स हमने बनाए हुए हैं और यूज किए हैं कि दूसरे व्हीकल में, जिस व्हीकल में पुअर एवरेज की प्रॉब्लम है तो हम क्या करते हैं, टेम्पलेट को, अच्छी व्हीकल की टेम्पलेट को क्रिएट करते हैं और उसमें हम सेंड कर देते हैं और हमारी उस व्हीकल की एवरेज बिल्कुल सही हो जाती है। चलिए हम इसे नीचे की तरफ ले लेते हैं और देखिए फ्रेंड्स, इस जगह पे इस सॉफ्टवेयर से 8.7 से अभी तक जितने भी व्हीकल को हमने चेक किया और सेव किया है तो उसकी डाटा यहाँ पे अवेलेबल है, जिसे हम सेव नहीं करते हैं वो यहाँ पे नहीं होती है। चलिए अब हम ECM की इमेज को देखते हैं। हम किसी भी व्हीकल को आज से छः महीना, पाँच महीना, चार महीना ऐसे हम आसानी से हम देख सकते हैं ECM की इमेज को। चलिए यहाँ पे भीम गोराई, उसके बाद सेंटी सिंह, उसके बाद बिल्लू मिश्रा। तो चलिए हम सेंटी सिंह इकहत्तर इक्यासी, चलिए इस व्हीकल को मैं दिखाता हूँ कि कितने तारीख को हम इसे चेक किए थे और इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम थी और इसमें क्या-क्या सेटिंग हुए थे, वो हमें सिक्स मंथ के बाद या फाइव मंथ के बाद या वन ईयर के बाद भी हम चेक कर सकते हैं। देखिए अभी का जो डेट है वो twenty eight five two thousand twenty one है और जब हमने चेक किया था फर्स्ट मई को चेक किया था। हमने कितने बजे चेक किया था, बारह बज के बारह पी एम में चेक किया था और बारह इलेवन में पी एम में ये फिनिश हो गया था। तो चलिए अब हम देखते हैं कि इस व्हीकल में क्या-क्या प्रॉब्लम थी और इसकी टेम्पलेट कैसे बनाते हैं ये भी देखेंगे और इसमें हम Injector की कोडिंग कैसे करते हैं ये भी देखेंगे। सिंपली प्लस के ऊपर हमें क्लिक कर देनी है फ्रेंड्स। चलिए जब प्लस के ऊपर क्लिक करेंगे तो फाइनल और इनिशियल आएगा। इनिशियल के ऊपर डबल क्लिक करनी है। जब हम इनिशियल के ऊपर में डबल क्लिक करेंगे तो क्या है, देखिए अभी हमारी ECM जो है वो कनेक्ट यहाँ पे शो करेगी। देखिए यहाँ पे ECM जो है वो कनेक्ट हो चुकी है, यहाँ पे शो कर रही है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए इस जगह पे यहाँ पे इंजन की सीरियल नंबर, ECM की कोड, ये सब आ गए हैं। हमें क्या है, फाइनल और इनिशियल पे वापस क्लिक करनी है एक बार, उसके बाद फॉल्ट कोड के ऊपर जानी है। इस व्हीकल में क्या फॉल्ट कोड थी वो हम देख लेते हैं। चलिए यहाँ से हम फॉल्ट कोड के ऊपर क्लिक करते हैं। देखिए फॉल्ट कोड हमारे यहाँ पे आ चुके हैं। चलिए हम ऊपर की तरफ ले लेते हैं इसे।
देखिए ये फ्रेंड्स ये फॉल्ट कोड हमारी यहाँ पे आए हुए हैं। देखिए इस जगह पे फॉल्ट कोड है। तो हमें क्या फॉल्ट कोड को पहले हम इरेज करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कि हमारी ये फॉल्ट कोड जो है वो ECM इमेज से इरेज होते हैं या नहीं। फ्रेंड्स ये जो है ये इरेज नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पे हाइड किए हुए हैं ऑल में। देखिए जब रीसेट ऑल किया तो यहाँ पे हाइड दिख रहा है। तो हम क्या है इसे इरेज नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये रीड वर्जन है। हमें क्या है आज से छह महीने के बाद भी रिकॉर्ड अगर चेक करनी है तो चेक कर सकते हैं हम, ये हटेगी नहीं। चलिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे ज़ीरो वन वन फाइव ये हमारी क्रैंक शाफ्ट सेंसर की है। चलिए यहाँ से देखते हैं कि इसकी जो सर्किट है ये ओपन होती है कि नहीं। देखिए यहाँ पे सर्किट जो है यहाँ पे आ चुकी है, engine crank shaft speed position sensor zero one one five. देखिए फ्रेंड्स इस जगह पे सेंसर की शो करने लगे हैं, यहाँ पे सर्किट शो करने लगे हैं। चलिए अब यहाँ पे टू नाइन सिक्स थ्री ये आया है बारह बार इंजन की कूलेंट टेम्परेचर। यहाँ पे देखिए ये सेंसर है फ्रेंड्स, ए बी यहाँ पे दो पॉइंट आते हैं वायर की। चलिए हम नीचे की तरफ ले लेते हैं, इसकी लोकेशन देखते हैं। इस जगह पे देखिए लोकेशन यहाँ से, इस जगह से देखिए लोकेशन यहाँ पे, यहाँ पे the engine coolant temperature sensor is located on the temperature housing. चलिए ये सॉरी ये थर्मोस्टेट हाउसिंग, ये थर्मोस्टेट हाउसिंग में यहाँ पे ये सेंसर होती है। इंजन कूलेंट टेम्परेचर सेंसर जो है इस तरीके से देखने की होती है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ए बी कनेक्टर है यहाँ पे। चलिए यहाँ पे देखिए ए पॉइंट बी पॉइंट दो वायर यहाँ पे आती है इस सेंसर में। अब हम देखते हैं कि इस सेंसर में इंजन कूलेंट टेम्परेचर रिटर्न की एक वायर होती है और दूसरी वायर जो होती है वो सिग्नल की होती है। चलिए अब हम देखते हैं ECM में कहाँ से आती है। ये ECM में 19 पॉइंट से आती है और 13 पॉइंट से आती है। ये देखिए ये हमारी ECM है नीचे ECM, और ये हमारी J1 wiring है और ऊपर में देखिए ये J2 wiring है। चलिए अब हम यहाँ से कट कर लेते हैं और हमारी हमने चेक कर लिया फॉल्ट कोड के ऊपर। अब हम देखेंगे कि टेम्पलेट को कैसे क्रिएट करते हैं और फीचर्स एंड पैरामीटर्स भी हम देख लेते हैं पहले। देखिए यहाँ पे कनेक्ट नहीं है। चलिए अब हम फीचर्स एंड पैरामीटर देख लेते हैं। इसमें अब किसी तरह की चेंजेस कर सकते हैं या नहीं ECM इमेज में। देखिए यहाँ पे क्लिक किया हमने, यहाँ पे 700, यहाँ पे 700 शो किया, बट यहाँ लिमिट नहीं शो कर रहा है क्योंकि ये ओनली रीड करने के लिए है, इसमें किसी तरह की सेटिंग नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैसेज भी यहाँ पे दे रहा है, this parameter sorry this features is block because inside is connected to the an ECM image, ECM image are read only. यहाँ पे जो है रीड सिर्फ कर सकते हैं, लेकिन इसमें किसी तरह की सेटिंग नहीं कर सकते हैं क्योंकि आज से एक साल की बाद भी अगर हम इस व्हीकल को चेक करेंगे तो अगर कोई बताता है कोई ऑनर की नहीं हमारे व्हीकल में ये प्रॉब्लम नहीं था, तो हम इजीली यहाँ से उसे दिखा सकते हैं कि आप देखिए इतना तारीख को हमने आपकी गाड़ी में चेक किया था और ये ये प्रॉब्लम था।
ठीक है, और अभी क्या प्रॉब्लम है वो भी हम चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए डिसेबल किया हुआ है लोड बेस स्पीड कंट्रोल, तो यहाँ पे डिसेबल है तो इसे भी हम इनेबल नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये रीड वर्जन है। चलिए अब हम नीचे की देख लेते हैं व्हीकल स्पीड सोर्स। देखिए व्हीकल स्पीड सोर्स हम देख लेते हैं, इनेबल है, तो अब हम देखते हैं इसकी सेटिंग हमने क्या किया था। चलिए यहाँ पे 2000 है, देखिए 2000 आरपीएम पे हम इसे सेट किए थे नीचे, देखिए 2000 आरपीएम पे हमने सेट किया था यहाँ। चलिए अब हम देख लेते हैं ऊपर की तरफ। देखिए यहाँ पे हमारी जो डाटा लिंक है वो कनेक्ट नहीं है। हमने फीचर्स एंड पैरामीटर्स को देख लिया। चलिए अब फीचर्स एंड पैरामीटर्स को साइड कर लेते हैं। यहाँ से फीचर्स एंड पैरामीटर्स के ऊपर क्लिक करेंगे। चलिए अब हम ECM की इमेज को निकाल, सॉरी ECM की टेम्पलेट बनाते हैं। चलिए अब टेम्पलेट कैसे बनाते हैं एक व्हीकल को, जब इस पे इनिशियल पे राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ कन्वर्ट टू टेम्पलेट आएगा। जब टेम्पलेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन देगा। जब हम यहाँ पे ऑप्शन देगा तो यहाँ पे किसी तरीका के कोई भी नाम लिख दीजिए ताकि आपको याद रहे कि इस व्हीकल का ये टेम्पलेट है और इस व्हीकल में अच्छी पिकअप है। तो हम यहाँ पे टाटा लिख लेते हैं और इसे हम क्या करते हैं, ओके कर लेते हैं। हमारी टेम्पलेट जो है वो नीचे ग्रीन में हमें शो करने लगेगी कि हाँ ये हमारी टेम्पलेट जो है अब वो रेडी हो गई है यूज करने के लिए। चलिए अब हम वेट कर लेते हैं थोड़ी देर। देखिए इस जगह पे वेट करेंगे, यहाँ पे देखिए टाटा लिखकर हमारी सिस्टम कमेंट्स में आ जाएगा इस जगह पे कि इस व्हीकल की जो पिकअप अच्छी है, तो यहाँ पे हम आसानी से लिख करके हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऐड हो गई। अब इसे हम डायरेक्ट राइट क्लिक करके हम आसानी से सेंड कर सकते हैं अदर व्हीकल की ECM में, जो इसकी सेट हो जाएगी एवरेज के लिए। बट इसमें किसी तरह की सेटिंग नहीं करनी है अगर आप ECM टेम्पलेट को सेंड करते हैं तब। चलिए अब हम देखते हैं ट्रिप इंफॉर्मेशन। जब हम ट्रिप इंफॉर्मेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए एक ऑप्शन दे रहा है, तो हमें इसे क्या है ओके सिंपली कर देनी है। ओके करने के बाद कौन सी गियर में कितने हमारी डीजल गए हैं और हाई एक्सेलरेशन में कितने डीजल गए हैं, फ्यूल बर्न हुए हैं, उसके बाद आपकी लो आइडल में कितने फ्यूल बर्न हुए हैं, ये सारे इस जगह पे डिटेल्स यहाँ पे दिए हुए हैं कि कितने डीजल यूज किए गए हैं अभी अभी तक, है ना। तो इस जगह से सारी डिटेल्स यहाँ पे दिए हैं। ECM की आरपीएम देखिए अट्ठाईस सौ साठ हुआ है लास्ट। चलिए हम लोगों ने ये देख लिया ट्रिप इंफॉर्मेशन। अब हम चलते हैं एडवांस ECM। चलिए हम एडवांस ECM को क्लिक करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ से Injector की कोडिंग हमें देखनी है, Injector की कोडिंग। देखिए यहाँ पे high pressure common rail injector setup, हमें सेटअप के लिए क्या करनी है, इस जगह पे देखिए जैसे क्लिक करेंगे तो ये हमारी Injector की सेटअप की ऑप्शन देगी। जब ये ऑप्शन आएगी देखिए सिलेंडर यहाँ पे लिखा हुआ है, cylinder one two three four five six. यहाँ पे देखिए करंट बार कोड, देखिए यहाँ पे करंट बार कोड दिया हुआ है जो कि अभी करंट हमारी Injector में लगे हुए हैं। ये बार कोड यहाँ पे दिए हुए हैं इस Injector में। अगर हम Injector को रिप्लेस करते हैं तो ये बार कोड को हमें चेंज करना होता है। चलिए अब हम यहाँ से देख लेते हैं।
ये हमारी हो गई। यहाँ पे देखिए चेंज स्टेटस, अगर किसी तरह की चेंजेस है तो ये स्टेटस यहाँ पे आ जाएगी पुराने वाली। और न्यू बार कोड अगर हमें डालनी है तो ये न्यू बार कोड यहाँ पे डाल सकते हैं। तो चलिए हम कुछ भी डाल लेते हैं, A B C D X Y Z आपको दिखाने के लिए हम यहाँ पे डाल लेते हैं। चलिए कुछ भी हम डाल लेते हैं और देखते हैं ये कब तक लेता रहता है। चलिए हम डाल देते हैं यहाँ से। देखिए यहाँ पे नंबर डालने के लिए बोल रहा है, लेटर जो है ओनली लेटर बता रहा है कि है। चलिए अब हम यहाँ पे कुछ नंबर डाल देते हैं, उसके बाद देखिए ले लेगा, ये ले लिया। उसके बाद ये नीचे भी डाल देते हैं, इस पे भी डाल देते हैं सिक्स नंबर पे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अप्लाई की ऑप्शन है नीचे की तरफ। यहाँ पे देखिए प्रिंट सेव करना है तो कर सकते हैं, ये अप्लाई है और अप्लाई करके इंपोर्ट कर देनी है। चलिए यहाँ से देखिए ये अप्लाई की ऑप्शन है, यहाँ से हम अप्लाई कर सकते हैं आसानी से। तो इसी तरीके से अभी यहाँ पे अप्लाई की ऑप्शन हाइड है क्योंकि ये रीड वर्जन है, जस्ट आपको शो करने के लिए मैं दिखाया हूँ कि आप Injector कोडिंग कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे चलिए आरपीएम ड्रिल रेट चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए engine coolant temperature zero one five one, ये देखिए 112 डिग्री सेल्सियस जो है हमारी टेम्परेचर यहाँ पे आई थी। कितने देर के लिए आई थी? वो पाँच सेकंड के लिए आई थी। देखिए ये 112, ये पाँच सेकंड के लिए आई थी यहाँ पे, ये पाँच सेकंड के लिए है ना। टाइम बेस्ड देखिए यहाँ पे डिसेबल किया हुआ है क्योंकि वो उस समय शायद ऑफ होगा इंजन। देखिए ये टाइम फोर देखिए थर्टी सेकंड के लिए वो लैंप जो है वो फ्लैशिंग हुआ था। देखिए ये फ्लैशिंग थर्टी सेकेंड और यहाँ पे पाँच मिनट के लिए, पाँच सेकंड के लिए वो आया था। और ये किस समय आया था? जब आरपीएम शट डाउन था, मतलब जैसे ही वो माइन से उठाकर सडनली बंद किया होगा तभी ये ऐसा हुआ होगा। चलिए यहाँ पे इंजन की देखिए ओवर स्पीड, यहाँ पे ओवर स्पीड देखिए 3750 आरपीएम दिखा रहा है, बट इतना तो होता नहीं है, ये 2850 होता है। बट ये ऐसा क्यों होता है? जब वो ऑपरेटर जो है ये इसको डाउन मारता है व्हीकल को, तब ये आरपीएम यहाँ पे कैच हो जाता है। चलिए अब हम यहाँ से देख लेते हैं टॉर्क डिलरेट को। यहाँ पे टॉर्क की पूरा दिए हुए हैं डिटेल्स। उसके बाद देखिए हम इंजन प्रोटेक्शन देखते हैं। इंजन प्रोटेक्शन में न्यूली क्या दिखा रहा है, यहाँ पे देखिए वन फोर थ्री, ये क्या है? न्यूएस्ट, न्यूएस्ट कोड जो है इंजन ऑयल रिलीफ प्रेशर। ये इंजन ऑयल रिलीफ प्रेशर जो है वो हमारी one minute fifty five second पहले ये आया था और आने के बाद तुरंत ये चला गया था। चलिए अब हम यहाँ पे देखते हैं इंजन कूलेंट टेम्परेचर। देखिए ये जो टेम्परेचर है न्यूएस्ट जो है अभी 105 आया था, उसके बाद ये चला गया था। चलिए यहाँ पे देख लिया हम लोगों ने इसे।
अब हम देखेंगे engine abuse history. Abuse history यहाँ पे हम देख सकते हैं आसानी से। यहाँ पे इंजन स्पीड कब कितना पे गया है, इंजन कूलेंट टेम्परेचर कब गया है, कितना पे, ये सारी डिटेल्स इस जगह पे दिए होते हैं। ऑयल प्रेशर के दिए हुए हैं। अब ड्यूटी साइकिल मॉनिटर अब देखते हैं। ड्यूटी साइकिल मॉनिटर के ऊपर देखिए यहाँ पे ग्राफ ओपन हो गया है। देखिए इस जगह पे ड्यूटी साइकिल मॉनिटर में टॉर्क और इसकी इंजन की जो आरपीएम है वो यहाँ पे शो कर रही है। तो हमें देखिए इस जगह पे ग्राफ हमारा शो कर रही है कि कितने परसेंट ये इंक्रीज हुए हैं, कितने डिक्रीज हुए हैं। हाई कट ऑफ आरपीएम दिखा रहा है यहाँ पे। चलिए अब यहाँ डाटा मॉनिटर पे हम चेक करते हैं। डाटा मॉनिटर को भी क्लिक कर लेते हैं। देखिए ऑल पैरामीटर जब क्लिक करेंगे तो हमारी इस जगह पे सारी पैरामीटर शो करने लगेंगे। अब हम नीचे की तरफ चलते हैं। देखिए यहाँ पे इंजन की आरपीएम जो है यहाँ पे जीरो शो कर रही है। तो हमारी डाटा मॉनिटर को भी हम चेक कर सकते हैं, बट इसमें किसी तरह तरीके की सेटिंग नहीं कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, डाटा मॉनिटर को कट करेंगे और कट करने के बाद हम फॉल्ट कोड को भी चेक कर लेंगे फिर वापस कि हमारी फॉल्ट कोड कैसे चेक किया जाता है। आज की जो वीडियो है हमारी इतनी ही है फ्रेंड्स। जैसे कि आपने देखा ECM की इमेज को कैसे चेक करते हैं और Injector Coding कैसे करते हैं। अगर पसंद, थैंक यू.